हेमचंद यादव विश्वविद्यालय दुर्ग यानी कि दुर्ग यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले जितने भी फर्स्ट ईयर के कैंडिडेट हैं उन सभी का नामांकन फॉर्म यानी Enrollment Form यहाँ पर जो है स्टार्ट हो गया है। दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपने मोबाइल से ही अपना Enrollment Form कैसे भरेंगे, फॉर्म भरने का लास्ट डेट क्या है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगी, कितना फीस लगेगा, पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आज की इस वीडियो में हम देने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सो फ्रेंड्स आप जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों हेमचंद यादव विश्वविद्यालय दुर्ग का इनरोलमेंट यानी नामांकन फॉर्म भरने संबंधित यहाँ पर पूरा गाइडलाइन जारी किया गया है। बात करें फीस की तो यहाँ पर देख सकते हैं शुल्क की राशि यहाँ पर एक सौ पचास रुपये रखी गई है, यानी कि फॉर्म भरने के लिए आपको एक सौ पचास रुपये का यहाँ पर ऑनलाइन पेमेंट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो नामांकन फॉर्म भरने के यहाँ पर डेट जारी किया गया है, जिसमें आप ग्यारह सितंबर तक ऑनलाइन नामांकन फॉर्म भर पाएंगे। नामांकन फॉर्म भर लेने के बाद उसके प्रिंट आउट यानी हार्ड कॉपी को तेरह सितंबर के जो है बीच जाकर आपको कॉलेज में जमा कर देना होगा। इसके बाद यहाँ पर जो है आवश्यक दस्तावेज है उसको जमा करने का अंतिम तिथि है पंद्रह सितंबर रखा गया है, तो ये डेट आप देख लेंगे। इसके साथ यहाँ पर आपको ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरना है पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस पीडीएफ में दी गई है। ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले मोबाइल के ब्राउज़र को ओपन करना है। सर्च टैब पर आकर आपको जो है Durg University लिख के सर्च कर देना होगा। इसके बाद आपके सामने इस प्रकार से एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हेमचंद यादव विश्वविद्यालय लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही हमारे सामने वेबसाइट है वह ओपन हो जाएगा। इसके बाद जैसे ही आप इस पेज में नीचे आएंगे यहाँ पर बहुत सारे जो है नोटिफिकेशन आए हुए हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं enrolment form for all college 2023-24 लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे फ्रेंड्स आप यहाँ पर क्लिक करेंगे हमारे सामने यहाँ पर जो है लॉगिन करने का पेज आ जाता है। सो यहाँ पर देख सकते हैं स्टूडेंट लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। दोस्तों यहाँ पर आपको लॉगिन करना है। तो लॉगिन करने के लिए यहाँ पर यूजर आईडी या ईमेल आईडी का यूज़ करेंगे। इसके साथ ही पासवर्ड जो बना था उसको यहाँ पर डालेंगे। दोस्तों आपकी यूजर आईडी या ईमेल आईडी जब आपने जो है एडमिशन फॉर्म सबमिट किया था उस समय जो यूजर आईडी और पासवर्ड बनाए थे उसी को आपको यहाँ पर डाल के सबमिट करना है। दोस्तों अगर आप अपना पासवर्ड फॉरगेट करना चाहते हैं तो वह आसानी से कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं फॉरगेट पासवर्ड पर आपको क्लिक करना है। यूजर नेम लिखा हुआ आ रहा है, अगर आपको यूजर नेम याद नहीं है तो जो भी दोस्तों आपने ईमेल आईडी दिया होगा उसी ईमेल आईडी को यहाँ पर डालेंगे। नीचे ईमेल आईडी लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपको अपना दोबारा ईमेल आईडी डाल देना होगा, या दोस्तों नीचे आप अपना मोबाइल नंबर भी दे सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं सबमिट का यहाँ पर जो है बटन दिख जाएगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही दोस्तों आप वहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पर पासवर्ड भेज दिया जाएगा। सो दोस्तों वहाँ से आपको अपना जो है पासवर्ड प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद आपको ओके के बटन पर क्लिक करना है और दोबारा यहाँ पर जो है स्टूडेंट पर आपको क्लिक कर देना होगा।
इसके बाद आपको पासवर्ड मिल गया है, आप अपना ईमेल आईडी ऊपर में डालेंगे, नीचे आपको पासवर्ड डालना होगा और यहाँ पर नीचे सबमिट का बटन है, यहाँ पर हमें क्लिक करना है। जैसे ही फ्रेंड्स हम सबमिट के बटन पर क्लिक करते हैं, हमारा जो प्रोफाइल है इस प्रकार से लॉगिन हो जाता है। इसके साथ ही दोस्तों अगर आप अपना पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं तो आप आसानी से चेंज कर सकते हैं, क्योंकि जब भी आप लॉगिन करेंगे आपको जो है बार बार पासवर्ड डालना पड़ेगा, तो आप अपने हिसाब से पासवर्ड यहाँ पर चेंज कर लेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं चेंज पासवर्ड लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। दोस्तों करेंट पासवर्ड में जो आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी में आया होगा पासवर्ड उसको डालेंगे। यहाँ पर पासवर्ड लिखा हुआ आ रहा है तो आप अपने हिसाब से कुछ भी पासवर्ड बना लेंगे जो आपको याद हो, और कंफर्म पासवर्ड पर आपको जो है वही पासवर्ड दोबारा डालना होगा और चेंज पासवर्ड पर क्लिक करेंगे। इस प्रकार से आपका पासवर्ड है वह चेंज हो जाता है। पासवर्ड चेंज हो जाने के बाद दोबारा यह प्रोफाइल है वह लॉगआउट हो जाएगा, आपको दोबारा लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के लिए दोबारा यहाँ पर जो स्टूडेंट पर क्लिक करेंगे, ईमेल आईडी पासवर्ड डालेंगे और दोस्तों दोबारा आपको लॉगिन कर लेना होगा। इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो बहुत सारा ऑप्शंस आ गया है। सो दोस्तों हमें एनरोलमेंट फॉर्म फिल करना है तो देख सकते हैं एनरोलमेंट फॉर्म लिखा हुआ यहाँ पर आ जाएगा। सो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। सबसे पहले एनरोलमेंट फॉर्म भरने के लिए यहाँ पर जो है कोर्स टाइप लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ से क्लिक करेंगे तो अगर आप जो है यूजी यानी ग्रेजुएशन कर जो है करना चाहते हैं तो यूजी पर क्लिक करेंगे, पीजी करना चाहते हैं, डिप्लोमा करना चाहते हैं, जो भी आप कोर्स कर रहे हैं उस कोर्स को यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं सिलेक्ट कोर्स लिखा हुआ आ रहा है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं B A, B S C, B com, B B A जो भी आप जो है कोर्स में एडमिशन लिए हैं उस कोर्स को यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि बी एस सी लिए होंगे तो यहाँ पर B S C bachelor of science आ रहा है। उसके बाद यहाँ पर सेमेस्टर पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं first year, second year, final year, यहाँ पर तीन ईयर दिया गया है। अगर आप फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिए हैं तो यहाँ पर फर्स्ट ईयर आपको सिलेक्ट करना होगा। इसके बाद इंस्टीट्यूट यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जितने भी जो है Durg University के अंतर्गत आने वाले कॉलेजेस हैं सभी का नाम आ जाता है। सो आप जिस कॉलेज में एडमिशन लिए हैं उस कॉलेज को आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। कॉलेज सिलेक्ट हो जाने के बाद नीचे स्टूडेंट टाइप पर आपको क्लिक करना होगा और यहाँ से रेगुलर है तो रेगुलर पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर प्रोसीड का बटन है, यहाँ पर हमें क्लिक करना होगा। जैसे ही क्लिक करेंगे हमारा प्रोफाइल है इस प्रकार से ओपन हो जाता है। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं फोर स्टेप्स दिया गया है। इन चारों स्टेप्स को फॉलो करते हुए हमें अपना जो है नामांकन फॉर्म फिल करना होगा। सबसे पहले एप्लीकेशन डिटेल लिखा हुआ आ रहा है तो यहाँ पर हमें क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करेंगे यहाँ पर पूरा जो डिटेल है वह आ जाता है। आपका नाम, मिडिल नेम, लास्ट नेम यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, फादर्स नेम, मदर्स नेम, सारे डिटेल आप यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शंस जो अधूरा है उन सभी ऑप्शंस को यहाँ पर हमें फिल करना होगा।
दोस्तों कुछ इन्फॉर्मेशन पहले से यहाँ पर जो है फिल हुआ आ जाएगा, इसको आपको जो है चेंजेस नहीं करना है। अगर दोस्तों आपके फादर्स नेम या मदर्स नेम में कोई चेंजेस करना होगा तो आप अपने सर्टिफिकेट के अनुसार ही यहाँ पर जो है सारा डिटेल चेक करके डाल सकते हैं। इसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ देखने को मिल जाएगा। डेट ऑफ बर्थ में यहाँ पर मंथ सिलेक्ट नहीं हुआ रहेगा तो यहाँ से आप अपना जो है डेट ऑफ बर्थ के मंथ को सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेशनैलिटी लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। अगर आप इंडियन होंगे तो यहाँ से आपको इंडियन सिलेक्ट कर लेना होगा। कैटेगरी में general, S C, S T, O B C जो भी आपकी कैटेगरी होगी उसको आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। रिलीजन में दोस्तों हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई जो भी आपकी धर्म होगी उसको आपको सिलेक्ट करना है। दोस्तों यहाँ से आपको अपना मीडियम सिलेक्ट कर लेना होगा। इंग्लिश, हिंदी, संस्कृत जो भी आपकी मीडियम है उसको आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। अगर दोस्तों आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट होंगे तो यहाँ पर आपको यस करना होगा, अदरवाइज आपको यहाँ पर नो पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों लास्ट ईयर पासवर्ड फॉर्म लिखा हुआ आ रहा है, तो आपने जो है ट्वेल्थ कहाँ से किया है, कौन सी यूनिवर्सिटी से किया है, यानी किस बोर्ड से किया है, उसको यहाँ पर आपको डाल देना होगा। दोस्तों अगर आप पीजी का Enrollment Form भर रहे हैं तो आपने यूजी कौन सी यूनिवर्सिटी से किया होगा उसको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। सो अगर आप जो बारहवीं पास जो है किए हैं तो इस प्रकार से देख सकते हैं छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल यहाँ पर आ जाता है, उसको आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद यहाँ पर पूछा जा रहा है कि क्या आपने माइग्रेशन सर्टिफिकेट को जमा कर दिया है। अगर आप कॉलेज में जमा कर दिए होंगे तो यस पर क्लिक करेंगे, नहीं किए होंगे तो यहाँ पर आपको नो पर क्लिक कर देना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको अपना ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है। सो यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दे देना है। ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दे देने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं एडमिशन एप्लीकेशन नंबर लिखा हुआ आ रहा है। जब आपने एडमिशन के टाइम जो भी फॉर्म भरा होगा उसमें आपको एक एप्लीकेशन नंबर देखने को मिल जाएगा, उसी एप्लीकेशन नंबर को यहाँ पर आपको जो है डालना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर ABC ID 12 digit का मांगा जा रहा है। सो दोस्तों आपको ABC ID कैसे बनाना है उस बारे में कंप्लीट वीडियो जो है हमारे चैनल पे जो है अपलोड कर दिया गया है, वो वीडियो आप ज़रूर देखें और उसी माध्यम को फॉलो करते हुए आपको ABC ID बना लेना है। दोस्तों जब आप कॉलेज में एडमिशन लेते हैं या कोई भी कार्य करेंगे तो आपको ABC ID मांगी जाएगी जो सभी कैंडिडेट के लिए कंपलसरी है। तो उस वीडियो को देखकर आप ABC ID बना लेंगे और उस ABC ID को यहाँ पर आपको डाल देना होगा। ABC ID डाल लेने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं परमानेंट एड्रेस मांगा जा रहा है। Address line first, second, third, city, post office, district, state, pin code, ये सारे जो एड्रेस के डिटेल आपको फिल कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर करस्पॉन्डेंस एड्रेस मांगा जा रहा है। अगर दोस्तों आपका प्रेजेंट एड्रेस और करस्पॉन्डेंस एड्रेस अलग है तो यहाँ पर आपको अपना जो है करस्पॉन्डेंस एड्रेस डाल देना होगा। अदरवाइज यहाँ पर सेम इस पर क्लिक करके जो सारे डेटा है ऑटोमेटिक यहाँ से फिल हो जाएगा। इसके बाद इस पेज में नीचे आएंगे तो देख सकते हैं सारा डिटेल आपको एक बार चेक कर लेना होगा और सेव एंड कंटिन्यू के बटन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही फ्रेंड्स आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं हमारा फर्स्ट स्टेप है वह कंप्लीट हो गया है।
सेकेंड स्टेप में हमें अपना क्वालिफिकेशन डिटेल को अपलोड करना होगा। देख सकते हैं जो फाइल की साइज होगी वह 200 के बी से कम होनी चाहिए। वहीं जेपीजी यानी फ़ोटो फॉर्मेट में आपकी जो फाइल है वह होनी चाहिए। पीडीएफ फॉर्मेट यहाँ पर अलाउ नहीं है। सो यहाँ पर सबसे पहले बात करें डॉक्यूमेंट की तो देख सकते हैं हायर सेकेंडरी या आप अपने जो है इक्विवेलेंट के अनुसार यहाँ पर जो है अपना सर्टिफिकेट को अपलोड करेंगे। दोस्तों अगर आप जो है कॉलेज फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिए हैं तो आपको यहाँ पर बारहवीं का सर्टिफिकेट है उसको अपलोड करना होगा। अपलोड करने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं ब्राउज का ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर जो परमिशन देंगे तो आपका जो फाइल है वह ओपन हो जाता है। आपने जिस फाइल में अपना जो है ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट रखा हुआ है उस फाइल को, उस सर्टिफिकेट को यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर देखेंगे तो टाइप पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर एरो पर क्लिक करते हैं, देख सकते हैं ओरिजिनल और प्रोविजनल आ जाएगा। अगर आपका सर्टिफिकेट ओरिजिनल है तो ओरिजिनल पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर छोटा सा अपलोड लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। थोड़ा सा वेट करने के बाद इस प्रकार से देख सकते हैं अपलोड लिंक के नीचे आपको जो डॉक्यूमेंट्स है वह आ जाता है, यानी कि आपका डॉक्यूमेंट है वह अपलोड हो गया है। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं सेव एंड प्रोसीड का यहाँ पर बटन है, यहाँ पर हमें क्लिक करना होगा। जैसे ही फ्रेंड्स आप यहाँ पर क्लिक करेंगे हमारा सेकेंड स्टेप कंप्लीट हो जाता है। थर्ड स्टेप में हमें अपना फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के लिए कहा जा रहा है। दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे तो जो फोटो की साइज होगी वह सौ के बी से कम होनी चाहिए और जो सिग्नेचर की साइज है वह भी सौ के बी से कम होनी चाहिए, तभी अपलोड होगी। फोटो और सिग्नेचर की साइज को रिसाइज कैसे करें उस बारे में हमने पहले ही पूरा डिटेल वीडियो बना दिया है। उस वीडियो की लिंक आई बटन और डिस्क्रिप्शन पे दे देंगे, वह वीडियो आप देख लीजिए। इसके बाद दोस्तों आपको चूज फाइल पर क्लिक करना है। जिस फाइल में आप अपना फ़ोटो रखे हैं उस फोटो को सिलेक्ट करेंगे। इस प्रकार से फ़ोटो है वह आ जाता है। उसी प्रकार से यहाँ पर आपको जो है सिग्नेचर भी अपलोड कर लेना होगा। फोटो और सिग्नेचर अपलोड हो जाने के बाद नीचे सेव एंड प्रोसीड के बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म का प्रीव्यू है इस प्रकार से आ जाता है। इसमें दोस्तों जो भी हमने इन्फॉर्मेशन दिए हैं सभी डिटेल यहाँ पर आपको चेक कर लेना होगा। अगर यहाँ कोई गलती है तो आप जो है एडिट कर पाएंगे। कंफर्म हो जाने के बाद आप एडिट नहीं कर सकते, इसलिए यहाँ से सारे डिटेल आपको अच्छे से चेक कर लेना होगा। सारे डिटेल सही होने पर I confirm the above पर आपको चेक मार्क करना होगा और कंफर्म एंड सबमिट लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ हमें क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर जो हमें पेमेंट करना है तो प्रोसीड टू पेमेंट पर आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद दोस्तों इस प्रकार से आप देख सकते हैं पेमेंट का अमाउंट देख सकते हैं एक सौ पचास रुपये का यहाँ पर आपको पेमेंट करना होगा। जैसे आप पेमेंट टाइप पर क्लिक करेंगे, अगर आप जो है ऑनलाइन पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर ऑनलाइन पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। अगर दोस्तों आप यूपीआई के द्वारा यानी फ़ोनपे गूगल पे के द्वारा पेमेंट करना चाहते हैं तो यूपीआई पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर प्रोसीड टू पे पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर जो है आपका पूरा इन्फॉर्मेशन है वह आ जाता है। नीचे आएंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर दोबारा pay now and submit application पर क्लिक करना है।
इसके बाद हमारे सामने पेमेंट गेटवे है वह आ जाता है। देख सकते हैं PhonePe, Google Pay, Paytm, WhatsApp Pay, other UPI, ये बहुत सारे ऑप्शंस दिए गए हैं। अगर आप फ़ोनपे से पेमेंट करना चाहते हैं, गूगल पे से पेमेंट करना चाहते हैं, पेटीएम से पेमेंट करना चाहते हैं, उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको यूपीआई आईडी डाल देना होगा। यूपीआई आईडी डालने के बाद यहाँ पर जो है आपको सबमिट के बटन पर क्लिक करना होगा। यूपीआई आईडी डालने के बाद यहाँ पर कंफर्म पेमेंट पर क्लिक करना होगा। जो भी आपने यूपीआई आईडी डाला है उस यूपीआई एप्लीकेशन पर एक रिक्वेस्ट चला जाएगा, उसे आपको एक्सेप्ट करके पेमेंट कर देना है। पेमेंट करने तक दोस्तों इस पेज को आपको रिफ्रेश नहीं करना है, यह ऑटोमेटिक जो है रिफ्रेश हो जाएगा। जैसे ही आपका पेमेंट सक्सेसफुल होगा थोड़ा सा वेट करेंगे, हमारे सामने इस प्रकार से जो एप्लीकेशन फॉर्म है वह लॉगआउट हो जाता है। दोबारा हमें लॉगिन करने के लिए स्टूडेंट पर क्लिक करना है, ईमेल आईडी पासवर्ड डालेंगे और सबमिट के बटन पर क्लिक कर देंगे तो हमारा प्रोफाइल है लॉगिन हो जाएगा। दोस्तों अब हमें हमारा एप्लीकेशन फॉर्म को प्रिंट करना है तो फॉर्म जो है प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे। इस प्रकार से देख सकते हैं प्रिंट फॉर्म का यहाँ पर ऑप्शन है, नीचे प्रिंट का बटन दिख जाएगा, यहाँ पर हमें क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपका एप्लीकेशन फॉर्म है कुछ इस प्रकार से शो हो जाएगा। आपको एप्लीकेशन फॉर्म में पूरा डिटेल चेक कर लेना होगा। नीचे आएंगे, यहाँ पर प्रिंट का बटन है, यहाँ हमें क्लिक करना है और इसे जो है पीडीएफ फॉर्मेट में आप मोबाइल पर सेव कर सकते हैं। दोस्तों यह फॉर्म अगर मोबाइल में जो है पीडीएफ फॉर्मेट में सेव नहीं होता है तो आपको किसी नज़दीकी कंप्यूटर सेंटर में जाना है और वहाँ से आईडी पासवर्ड देकर इससे जो है एप्लीकेशन फॉर्म को प्रिंट करवा लेंगे। और दोस्तों जो भी डेट दिया गया है, जो मैंने जो वीडियो की स्टार्टिंग में बताया है, उस डेट तक आपको कॉलेज चले जाना है, सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको इसे जमा कर देना होगा। सो दोस्तों इस प्रकार से आप आसानी से ही घर बैठे अपना नामांकन फॉर्म भर पाएंगे।